मरहूम शहाबुद्दीन की धर्मपत्नी हिना साहिब अगर अकेले चुनाव लड़ रही हैं, निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं siwan Loksabha से, तो आप ये समझ जाइएगा कि तेजस्वी यादव, लालू यादव और RJD से उनका रिश्ता खत्म हो चुका है। और ये वही शहाबुद्दीन हैं जो पार्टी के लिए हमेशा तत्पर रहते थे, खड़े रहते थे। ये वही शहाबुद्दीन है जो पार्टी के लिए जेल जाने से भी नहीं डरते थे और ये वही शहाबुद्दीन है जो पार्टी के लिए फंड इकट्ठा करते थे। और ये वही शहाबुद्दीन है कि इन्होंने लालू यादव की सरकार को कई बार अपने कंधों पे उठाया है। लेकिन इस बार हिना साहिब का ये आरोप है कि पार्टी उन्हें इग्नोर कर रही थी, साहब होते तो शायद ऐसा नहीं होता। नमस्कार, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं, हिना साहब जो कि मरहूम शहाबुद्दीन की धर्मपत्नी हैं, इनका अब आरोप है RJD के ऊपर कि RJD इन्हें इग्नोर कर रहा है। 2009 में इन्होंने राजनीति में कदम रखा और लगातार तीन बार लोकसभा का चुनाव लड़ा। हिना साहब के बारे में ये बात कही जाती है कि ये एक भी चुनाव नहीं जीती और इनकी उतनी पकड़ नहीं है, लेकिन एक तौर पे देखा जाए तो शहाबुद्दीन के काफी एहसान हैं RJD के ऊपर और शायद RJD उन एहसानों को भूल चुका है। जब शहाबुद्दीन की मृत्यु हुई थी तब लालू प्रसाद यादव ने यह जरूर कहा था कि ये मेरे लिए व्यक्तिगत रूप की क्षति है, ये मेरा व्यक्तिगत क्षति है। लेकिन शायद जब हिना साहब को सबसे ज्यादा जरूरत है RJD की, तो RJD अपना पल्ला झाड़ रहा है और ये कयास लगाए जा रहे हैं कि वो इस बार टिकट दे रहा है अवध बिहारी चौधरी को। अ-, अवध बिहारी चौधरी लगातार कैंपेनिंग कर रहे हैं सिवान में और वो कह रहे हैं कि टिकट हमें ही मिलेगा। अवध बिहारी चौधरी काफी कद्दावर नेता हैं RJD के और वो स्पीकर भी रह चुके हैं और साथ ही साथ राबड़ी के सरकार में वो शिक्षा मंत्री रहे हैं। पांच बार के जीते हुए विधायक हैं और उनका कद RJD में काफी बड़ा है। और वहीं अगर हिना साहिब की बात करें तो 2009 से लगातार वो चुनाव लड़ी हैं और लगातार चुनाव हारी हैं। लेकिन इस बार ये कयास लगाए जा रहे थे कि इस बार अगर उन्हें टिकट मिलता तो शायद मामला कुछ और होता, लेकिन इस बार RJD उन्हें टिकट देने से पल्ला झाड़ती हुई नजर आ रही है और इस बार निर्दलीय मैदान में कूदती हुई नजर आ रही हैं हिना साहिब, जो कि मोहम्मद शहाबुद्दीन की धर्मपत्नी हैं। मोहम्मद शहाबुद्दीन जो कि एक समय पे सिवान के सुल्तान माने जाते थे, अब ऐसा लगता है कि राजनीति में वो महज एक प्यादे मात्र थे और उनका यूज किया RJD ने। लेकिन अब हिना साहिब भी इसका आरोप लगा रही हैं, खुल के वो मीडिया से वार्ता कर रही हैं। मीडिया से बातचीत के दौरान वो बता रही हैं कि उनके साथ गलत हुआ है। RJD जब तक साहेब थे तब तक साहिब साहिब किया करती थी, लेकिन साहेब के गुजरने के बाद RJD ने उनका हाल तक नहीं पूछा, उनसे ये पूछने भी नहीं आए कि इस बार वो क्या सोच रही हैं इस चुनाव को लेके। और कई सारे कयास लगाए जा रहे हैं। जब ये घोषणा हुआ कि अवध बिहारी चौधरी सिवान के सीट से चुनाव लड़ेंगे तो कहीं ना कहीं हिना साहिब को बहुत दुख पहुंचा है और उसके बाद वो लगातार प्रेस वार्ता कर रही हैं, लगातार लोगों से मिलजुल रही हैं और वो कहीं ना कहीं ये मान चुकी हैं कि उन्हें निर्दलीय चुनाव लड़ना है। अगर उसी तरफ एनडीए की बात करें तो एनडीए ने अपने प्रत्याशी की घोषणा कर दी है और विजय लक्ष्मी कुशवाहा जो है वहां की प्रत्याशी हैं और ये रमेश कुशवाहा की धर्मपत्नी है। रमेश कुशवाहा भी काफी जाना माना चेहरा है, काफी कद्दावर नेता है और एक बाहुबली नेता के रूप में इनकी छवि है। इनके ऊपर दुबे हत्याकांड समेत दर्जनों आपराधिक मामले दर्ज है और इनको एनडीए ने अपना नेता चुना है। इस बार सिवान के हॉट सीट से विजय लक्ष्मी जो है चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहिब निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी तो यहां भी मामला त्रिकोणीय ही होता नजर आएगा, क्योंकि आज भी एक बड़ा वर्ग, मुस्लिम वर्ग, हिना साहिब को अपना नेता मानता है और आज भी अगर हिना साहिब प्रेस में आके बोल दें कि इस बार उन्हें सपोर्ट की जरूरत है तो सारे मुसलमान, सिवान ही नहीं बिहार के मुसलमान उनके सपोर्ट में उतर आएंगे। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। ये वही शहाबुद्दीन है जो कुछ के लिए गैंगस्टर थे और कुछ के लिए मसीहा थे और उन्हीं की धर्मपत्नी है हिना साहिब। तो कहीं ना कहीं बहुत लोगों पे शहाबुद्दीन का एहसान है। हालांकि इनके साथ RJD ने एहसान फरम-, फरामोशी की है और ये बात खुद हिना साहिब कह रही हैं। बाकी इसके ऊपर आप क्या सोचते हैं, अपना राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। धन्यवाद।